नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल creative zone में। तो आज मैं आप लोगों के लिए उलन का एक बहुत ही सुंदर डिज़ाइन लेके आई हूँ। इसे बनाना तो बहुत ही आसान है और ये बनने के बाद बहुत ही खूबसूरत लगता है। अगर आज का मेरा ये वीडियो पसंद आए तो आप उसे लाइक कर दीजिए। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके बगल में जो नोटिफिकेशन बेल है उसे दबा दें। अगर आपको मेरे वीडियो के बारे में कोई भी राय हो या कुछ भी पूछना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट ज़रूर करें। तो चलिए मैं अब अपने वीडियो की शुरुआत करती हूँ। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दो कलर का इस्तेमाल किया है। आप अपने पसंद का कोई भी कलर ले सकते हैं और बारह नंबर क्रूज़ का। तो चलिए मैं अपने डिज़ाइन की शुरुआत करती हूँ। तो इसके लिए सबसे पहले हमें इस तरह से यहाँ पे एक लूप बनाना है इस तरह से, और फिर अब हम यहाँ पे अपना चैन बनाएंगे। देखिए इस तरह से जितना लंबा हमको चाहिए उतना लंबा हम चैन बना लेंगे। इसी तरह से हम चैन बना लेंगे। ये डिज़ाइन बनने के बाद बहुत ही खूबसूरत लगता है। इस तरह से देखिए चैन बनाते हुए हमें जितना लंबा चाहिए उतना लंबा बना लेंगे। जब इस तरह से देखिए चैन बन जाए तो हमें इस तरह से अपने कुरुस को घुमाते हुए यहाँ पे दो चैन छोड़कर तीसरे वाले चैन में हमें एक डबल क्रोशिया बनाना। देखिए इस तरह से, और इसके बगल वाले चैन में भी हम इसी तरह से एक और डबल क्रोशिया बनाएंगे, क्योंकि यहाँ पे मेरा स्टार्टिंग का है तो यहाँ पे हम दो डबल क्रोशिया बनाएंगे और फिर एक चैन लेंगे। देखिए इस तरह से, और एक चैन लेने के बाद अब हमें यहाँ पे देखिए एक दो तीन चैन छोड़ते हुए चौथे वाले चैन में इस तरह से जो मेरा फोर्थ चैन है इसके बीच से हमें एक डबल क्रोशिया बनाना है। देखिए इस तरह से जब मेरा यहाँ पे एक डबल क्रोशिया हो जाए तो अब हमें एक एक करके यहाँ पे तीन चैन बनाना। देखिए इस तरह से जब तीन चैन हो जाए तो फिर से हमें क्रूस को घुमाते हुए सेम इसी चैन में जहाँ पहले हमने एक डबल क्रोशिया बनाया था वहीं पे हमें एक और डबल क्रोशिया बनाना। देखिए इस तरह से, और फिर जब इस तरह से डबल क्रोशिया हो जाए, यहाँ पे एक ही चैन में एक डबल क्रोशिया, फिर तीन चैन, फिर एक डबल क्रोशिया, तो फिर अब हम यहाँ पे एक चैन लेंगे और एक चैन लेते हुए हमें अपने क्रूस को घुमाते हुए फिर से यहाँ पे तीन चैन छोड़ के चौथे वाले चैन में हमें इस तरह से एक डबल क्रोशिया बनाना है और फिर एक दो तीन चैन। और जब इस तरह से तीन चैन हो जाए तो फिर से हमें एक सेम उसी जगह पे हमें एक और डबल क्रोशिया बनाना है। देखिए इस तरह से। और फिर जब एक डबल क्रोशिया हो जाए तो हमें यहाँ पे एक चैन बनाना और एक चैन जब हो जाए तो हमें तीन चैन छोड़ते हुए चौथे वाले चैन में हमें देखिए इस तरह से एक डबल क्रोशिया बनाना है। जब मेरा एक डबल क्रोशिया हो जाए तो देखिए इस तरह से हमें एक एक करके यहाँ पे तीन चैन बनाएंगे और फिर हम इसी चैन में एक और डबल क्रोशिया बनाएंगे। और फिर एक जब हम यहाँ पे एक चैन बनाएंगे तो इस तरह से हमें नीचे में तीन चैन छोड़ते हुए चौथे वाले चैन में देखिए इस तरह से हमें एक डबल क्रोशिया बनाना है। फिर हम यहाँ पे तीन चैन लेंगे और तीन चैन लेते हुए सेम इसी चैन में हमें फिर से एक डबल क्रोशिया बनाना है। देखिए इस तरह से। और फिर एक चैन लेंगे, देखिए तो मेरा पहला वाला रो है जो इस तरह से दिखेगा। और फिर से हमें यहाँ पे एक चैन लेते हुए अपने कुरुस को देखिए यहाँ घुमाते हुए फिर से हमें यहाँ पे इस तरह से देखिए एक डबल क्रोशिया बनाना है। यहाँ पे एक डबल क्रोशिया बनाना है और ये मेरा आखिरी का है। तो यहाँ हम जैसे कि स्टार्टिंग में बनाए थे दो चैन में एक एक डबल क्रोशिया, तो इसी तरह से मैंने यहाँ भी एक एक डबल क्रोशिया बना लिया है दो। और फिर यहाँ पे हम अब देखिए जैसे मेरा पहला रो इस तरह से कंप्लीट हो गया, तो अब हम यहाँ पे जो मेरा ये दूसरा वाला ये जो कलर है अब इसे हम यहाँ पे इस तरह से लगा लेंगे। इस तरह से इसके बीच से निकालते हुए यहाँ पे हम इस तरह से गांठ दे देंगे ताकि मेरा ये खुले नहीं इस तरह से। और फिर अब हम यहाँ पे दो चैन लेंगे। दो चैन लेने के बाद अब हमें जो यहाँ पे मेरा किनारे में हर चैन में एक एक डबल क्रोशिया था, उसी तरह से हम यहाँ भी एक डबल क्रोशिया बना लेंगे पहले वाले चैन में। और फिर इसी तरह से दूसरे वाले चैन में भी हमें एक डबल क्रोशिया बना लेना है।
और इस तरह से फिर हम यहाँ पे एक चैन लेंगे और इस तरह से हमें अपने क्रूस को घुमाते हुए अब हम यहाँ पे आएंगे जहाँ पे देखिए यहाँ पे मैंने एक डबल क्रोशिया, तीन चैन, एक डबल क्रोशिया बनाया था। तो अब हमें यहाँ पे जहाँ पे जिस चैन में मैंने दो डबल क्रोशिया बनाया था ठीक, ठीक उसी चैन में देखिए हमें इस तरह से अपने क्रूस को निकाल लेना है और यहाँ पे एक डबल क्रोशिया बनाना। देखिए इस तरह से, देखिए मैंने तो फिर से हमें यहाँ पे तीन चैन बनाना है, फिर सेम उसी जगह पे जहाँ मैंने पहले निकाला था हमें फिर से इसी तरह इस जगह पे निकालते हुए एक डबल क्रोशिया बनाना है। देखिए इस तरह से फिर हम एक चैन लेंगे और फिर इस तरह से अपने क्रूस को घुमाते हुए वहाँ हमें यहाँ पे जिस चैन में हमने पहले दो डबल क्रोशिया बनाया था ठीक उसी चैन में हमें फिर से इस तरह से देखिए जो मेरा दूसरा वाला कलर है उसे हम क्रूस की सहायता से वहाँ पे एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। फिर हमें एक एक करके यहाँ पे तीन चैन बनाना, फिर इसी जगह पे हमें एक और डबल क्रोशिया बना लेना। देखिए इस तरह से, और फिर हम एक चैन बनाएंगे और इस तरह से फिर से हमें सेम इसी जगह पे जहाँ पे जिस चैन में हमने दो डबल क्रोशिया बनाया था अब हमें सेम उसी जगह पे अपने क्रूस को निकालते हुए एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, तीन चैन लेंगे और फिर इस तरह से हमें एक और डबल क्रोशिया बनाना है। देखिए इस तरह से, और फिर एक सिंगल चैन बनाएंगे और फिर इस तरह से अपने क्रूस को घुमाते हुए जहां हमने पहले दो डबल क्रोशिया बनाया था उसी चैन में हमें फिर से एक डबल क्रोशिया बनाना है। और फिर जब डबल क्रोशिया बन जाए तो इस तरह से हमें तीन चैन बनाना और फिर एक डबल क्रोशिया बनाना। देखिए इस तरह से, और फिर से हमें यहाँ पे एक चैन बनाना और एक चैन बनाने के बाद जो मेरा लास्ट का दो चैन बच जाए तो हमें एक एक चैन में एक लौंग बना लेना। देखिए इस तरह से मैंने यहाँ पे एक लौंग बनाया डबल क्रोशिया, उसे हम लौंग भी बोलते हैं। और इस तरह से फिर से हम यहाँ पे लास्ट वाले में भी हमें एक जो मेरा ये लास्ट का चैन है वहाँ भी हमें इस तरह से एक डबल क्रोशिया बना देना है। और इस तरह से फिर हम इसे यहाँ पे छोड़ देंगे। अब हम यहाँ पे आएंगे इस तरह से, और इस तरह से जो ये मेरा दूसरा वाला कलर है इसे हम इस तरह से देखिए यहाँ जो आखिरी वाला चैन है इस तरह से हम यहाँ पे इसे निकाल लेंगे और यहाँ पे इस तरह से हम दो चैन बनाएंगे और दो चैन बनाने के बाद हम बगल वाले चैन में देखिए इस तरह से एक डबल क्रोशिया बनाएंगे और फिर इसके बगल वाले चैन में हम, यानी स्टार्टिंग में हमें हमेशा दो डबल क्रोशिया बनाना, और जब दो डबल क्रोशिया हो जाए तो हमें यहाँ पे एक चैन बनाना, फिर इस तरह से क्रूस को घुमाते हुए अब हम यहाँ पे आएंगे। तो यहाँ पे हमने जो पहले यहाँ पे जो ये तीन चैन बनाया था और मैंने इस कलर से भी तीन चैन बनाया था, तो उस तरह से देखिए इस तीन चैन को हमें इस तरह से अपने क्रूस की सहायता से हमें इस तरह से देखिए हम निकाल लेंगे उसके बीच से अपने क्रूस को और एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए इस तरह से जो मेरा मैंने यहाँ पे ये चैन अभी जो बना हुआ है, जो नीचे में भी इसी तरह से मैंने तीन चैन बनाए थे, तो हमें उस तीन चैन को इस तरह से क्रूस से उठाना है और फिर से हमें यहाँ पे तीन चैन बनाना है और फिर से सेम इसी जगह में हमें एक और डबल क्रोशिया बनाना है और इस तरह से फिर एक चैन बनाएंगे और फिर हम इस नेक्स्ट वाले में आएंगे। तो यहाँ भी हमें इसी तरह से देखिए जो मेरा ये तीन चैन था उसे हमें इस तरह से देखिए क्रूस की सहायता से हम इसे इस तरह से अपने ऊन को इस तरह से निकाल लेंगे और हम यहाँ पे एक डबल क्रोशिया बनाएंगे और फिर से हमें यहाँ पे तीन चैन बनाना और फिर इसी जगह पे सेम हम इसी तरह से देखिए एक और डबल क्रोशिया बनाएंगे और एक चैन बनाएंगे। यानी आप दे-, आप जैसा देख ही रहे होंगे यहाँ पे मैंने दो डबल क्रोशिया एक एक चैन में बनाया, फिर एक चैन, फिर एक डबल क्रोशिया, तीन चैन, फिर एक डबल क्रोशिया, एक चैन, फिर यहाँ पे मैंने एक डबल क्रोशिया बनाया और सेम इसी जगह पे देखिए यहाँ पे मैंने तीन चैन बनाते हुए सेम इसी जगह पे एक डबल क्रोशिया बनाया। फिर से देखिए इसी तरह से हम यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पे भी इसी तरह से देखिए जो मैंने पहले से चैन बनाया था नीचे वाले रो में उसे हमें उठाना है इस तरह से और एक डबल क्रोशिया बनाना है और फिर इस तरह से देखिए एक दो तीन चैन बनाना है और फिर हमें इसी तरह से देखिए यहाँ पे एक और डबल क्रोशिया बनाना है इस तरह से और फिर हम यहाँ पे एक चैन बनाएंगे और एक चैन बनाते हुए अब हमें यहाँ पे आएंगे। देखिए इस तरह से लास्ट वाले में आएंगे और यहाँ भी इसी तरह से हमें देखिए एक डबल क्रोशिया बनाएंगे और तीन चैन बनाएंगे और फिर इस तरह से एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए और फिर देखिए इस तरह से एक चैन बनाते हुए हमें अब लास्ट के जो यहाँ पे मेरा दो लौंग है, हम यहाँ पे फिर से एक एक चैन, एक एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। देखिए इस तरह से। और फिर बगल वाले चैन में भी हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब हम यहाँ पे अपना दूसरा कलर लगाएंगे। तो इस तरह से हमें इस उनको इस तरह से करते हुए जो मेरा ये पहले से यहाँ पे था, इस तरह से हम इन दोनों के बीच से मैंने दूसरा वाला कलर निकाल लिया है। और फिर यहाँ पे हम इस तरह से दो चैन बनाएंगे। जब दो चैन बन जाए तो इस तरह से हमें देखिए इस तरह से बगल वाले चैन में हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर इसके बगल वाले में भी हमें एक डबल क्रोशिया बनाना, देखिए इस तरह से। और फिर एक चैन लेते हुए अब हम यहाँ पे आएंगे, फिर सेम इसी जगह पे जो मेरा देखिए ये ग्रे वाला छोड़ते हुए जो ये रेड वाला है उसे हम इसे देखिए यहाँ पे कुरुस से अपने ऊन को इसके बीच से निकाल लेंगे और एक डबल क्रोशिया बनाएंगे और तीन चैन बनाएंगे। फिर सेम इसी जगह में हमें एक और डबल क्रोशिया बनाना है और फिर एक चैन। देखिए इसी तरह से हमें इस डिज़ाइन को बना लेना है। और देखिए कितना ही आसान डिज़ाइन है, बस हमें एक, एक चैन, फिर एक डबल क्रोशिया, तीन चैन और एक डबल क्रोशिया, फिर एक चैन, और फिर जब हम यहाँ पे आएंगे तो इस तरह से रेड वाले के बीच में से हमें अपने कुरुस को की सहायता से ऊन को निकाल लेंगे। और देखिए इसी तरह से मैंने यहाँ पे दूसरे कलर से भी बना के रखा है। देखिए इस तरह से डिज़ाइन बनने के बाद जैसे जैसे ये बनेगा इसका लुक इस तरह से आएगा। देखिए ये बनने के बाद कितना खूबसूरत लग रहा है। बस यहाँ पे आपको कलर कॉम्बिनेशन का ध्यान रखना है कि आप किस कलर से बना रहे हैं। दोनों कलर से देख लीजिए अपने आप में कितना खूबसूरत लग रहा है और ये बनने के बाद कितना सुंदर है और इसे बनाना तो बहुत ही आसान है। अगर आज का मेरा ये वीडियो पसंद आए तो आप इसे।